हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि फाइनली दोस्तों वो डेट आ गया और कल आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम है। ऐसे में दोस्त आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए एग्जामिनेशन सेंटर पे, कितने बजे आपको जाना चाहिए एग्जामिनेशन सेंटर पे और क्या-क्या लेके जाना चाहिए, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको वहाँ पे नहीं करनी चाहिए, इसकी कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। सो इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक और केयरफुली ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्त अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले दोस्त अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काउंसलिंग से related preparation and motivational videos देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे आपको जो है वो प्रॉपर हेल्प की जाएंगी। तो चलिए अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्त, फाइनली 26 मई जो हमारा एंट्रेंस एग्ज़ाम का डेट है वो हमारे सामने आ चुका है और फाइनली दोस्त हम कल अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम को देने जाएंगे। तो ऐसे में दोस्त आपको क्या-क्या ध्यान में रखनी चाहिए, तो सबसे पहले जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि आपको अपना आईडी प्रूफ, ठीक है, अब वो बात अलग है कि वहाँ पे लगेगा या फिर नहीं लगेगा, लेकिन आपको ज़रूर ले लेना चाहिए ताकि अगर वहाँ पे अगर लगे तो आप उसे प्रेजेंट कर पाएँ। ठीक है, आईडी प्रूफ के तौर पे आप आधार कार्ड ले सकते हैं, ठीक है, और एक फ़ोटो ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्त आप बॉल पेन, बाल पेन ज़रूर लीजिएगा जो आप ओ एम आर सीट पे फिल करेंगे। और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन रहता है कि sir O M R sheet कैसे फिल करें। तो देखिए दोस्त, आप पहले स्टूडेंट्स हो, नए स्टूडेंट्स हो या फिर पुराने स्टूडेंट्स हो, आपको वहाँ पे प्रॉपर तरीके से बताया जाएगा कि किस तरीके से आपको O M R sheet fill करना है। ठीक है, कोई भी स्टूडेंट्स की गलती वहाँ पे नहीं होती है, बशर्ते आपको ये ध्यान में रखना होगा कि आप जो है वो बिना बताए ओ एम आर सीट को फिल ना करने लगे। ठीक है, जब बताया जाए कि कैसे आपको ओ एम आर सीट को फिल करना है तभी आप कीजिए, नहीं समझ में आ रहा है तो वहाँ पे जो प्रेजेंट टीचर प्रेजेंट होंगे वहाँ उनसे जाके इस चीज़ के बारे में प्रॉपर जानकारी लीजिए और तभी आप ओ एम आर सीट को फिल कीजिए, नहीं तो एक गलती आपके रिजल्ट को रोक सकती है। ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखें। दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि 9 बजे से पेपर है तो हम 8:45 पे चले जाएंगे या फिर 9 बजे जाएंगे। ये बिल्कुल गलत बात है दोस्त। आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे मिनिमम एक घंटे पहले जो है वो पहुंचना अनिवार्य होता है, ताकि अगर पहले भी एंटर किया जाए तो आप वहां पे प्रेजेंट हों एंड अदर एक्टिविटीज़ के लिए आप वहां पे रेडी हों। ठीक है, तो आप एग्जामिनेशन सेंटर पे एक घंटे पहले ज़रूर जाइएगा और वहाँ पे जाके वहाँ की कंडीशन को देखते रहिएगा। जिस हिसाब से आपको एंटर किया जाएगा, जिस हिसाब से आपको जो है वो सारे कार्य कराए जाएंगे, वैसे वैसे आपको करना है, इसलिए पहले ज़रूर जाइए। क्या पता आप ट्रैफिक में फंस जाएं या फिर कोई और प्रॉब्लम आ जाए, इसलिए आपको सब शुरू में ही पहले चलने चाहिए।
ताकि आपको कोई भी दिक्कत आए तो उससे आप टैकल कर सकें। ठीक है, तो ये दूसरी चीज़ है। तीसरी चीज़ जो सबसे इम्पोर्टेंट होती है कि वहाँ पे दोस्तों आपको जो पेपर मिलता है वो पैक रहता है, ठीक है, और आपको आदेश नहीं दिया जाता कि आप उसे पहले खोलें जो है वो घंटी बजने से पहले। लेकिन आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स, मैंने देखा है जब मैं अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था तो उस टाइम बहुत सारे स्टूडेंट्स उस सील पैक को जो है वो तोड़ दिए थे, जिसके कारण जो है वो टीचर जान गया था और उसके बाद से वो टीचर उनके ऊपर बहुत गुस्से हुए थे। ठीक है, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि जो पैकिंग हुई है वो टीचर के ऑर्डर पे ही उसको तोड़ें और उसके बाद से क्वेश्चंस को देखें और उसके बाद से सॉल्यूशन करें। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तीसरी और सॉरी चौथी और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि वहाँ पे आपको जो है वो नकल नहीं करनी है। ठीक है, क्योंकि आप कैमरे की निगरानी में होते हैं वहाँ पे और ऐसे में आपकी सारी एक्टिविटीज़ कैमरे में कैद होती रहती है, तो आपको ये ध्यान देना है कि हम वहाँ पे ऐसी कोई एक्टिविटी ना करें जिसके हमारे जो है वो पेपर पे कोई नुकसान पड़े। ठीक है, जब मैं पेपर दे रहा था तो मैंने एक बात रियलाइज़ किया था कि वहाँ पे एक स्टूडेंट्स इधर उधर देख रहा था या फिर नकल मार रहा था, एक तरीके से कहें तो चीटिंग कर रहा था। ठीक है, तो उसका क्या हुआ कि उसका पेपर ले लिया गया और 30 मिनट बाद उसको पेपर दिया गया। तो ऐसे में दोस्त एक एक मिनट आपके लिए कीमती होता है, तो ऐसे कोई एक्टिविटीज़ ना करें जिसके वजह से आपको टाइम जो है वो लॉस करना पड़े अपना। आपका पेपर अगर एक बार ले लिया जाएगा तो मिनिमम आपको 30 मिनट के बाद ही आपको पेपर दिया जाएगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है ताकि आप जो है वो अपने एग्जामिनेशन में अच्छा कर पाएँ। ये सारी चीज़ अगर आप जानते होंगे तो आप वहाँ पे इन सारी गलतियों को नहीं करेंगे। ठीक है, और उसके बाद क्या करना है, क्वेश्चन देखिए किस तरीके से आपको करना है। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको कौन सा सेक्शन आता है अच्छे तरीके से। मैथ वाला सेक्शन आता है अच्छे तरीके से तो मैथ पहले कीजिए, लेकिन मैं तो यही प्रेफर करूंगा कि आप फिजिक्स केमिस्ट्री वाले सेशन को पहले करके उसके बाद से मैथ वाले सेक्शन को करें। ठीक है, ताकि उसमें आपको आसानी रहती है। और उसके बाद से ऐसे कोई क्वेश्चन पहले ना कीजिए जो आपको नहीं आते हैं। पहले जितने क्वेश्चन आते हैं सबको आपको कर जाना है और ओ एम आर सीट पे ऑन the spot उसको भर लेना है। ठीक है, कि पांचवे का आंसर बी होगा या फिर छवें का आंसर ए होगा। ठीक है, तो ये चीज़ें बाद के लिए हम ना छोड़िए कि हम सारे क्वेश्चन को सॉल्यूशन करने के बाद एक साथ ओ एम आर सीट पे भरेंगे। वैसे जो होता है वो जल्दीबाजी हो जाती है और दूसरे का आंसर गलत हो जाता है, तीसरे का आंसर गलत हो जाता है। तो इस तरीके से आपको नहीं करना है, ऑन द स्पॉट आप सॉल्व कीजिए और on the spot O M R sheet पे फिल कीजिए। वैसे आपको बहुत आसानी रहती है और बहुत अच्छे तरीके से आप एंट्रेंस एग्जाम क्लियर कर सकते हैं।
लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपको वहाँ पे नकारात्मक अंक की प्रोसेस होती है यूपी पॉलिटेक्निक में, तो आपको क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन गलत नहीं करने हैं। अगर आप गलत क्वेश्चन करते हैं तो गलत क्वेश्चन पे रैंक भी बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है। तो आपको गलत क्वेश्चंस नहीं करने हैं, ये ध्यान देना है कि जितने आपको क्वेश्चन आते हैं उतना ही कीजिए। और उसके बाद से देखिए, अगर 30 क्वेश्चन आपको सही आते हैं या फिर 40 क्वेश्चन सही आते हैं तो आप ये सोचिए कि आपको गलत क्वेश्चन नहीं करने हैं। हाँ, 8-10 क्वेश्चन आप ऐसे कर सकते हैं जिन पे आपको डाउट है कि ऑप्शन बी भी सही होगा या ऑप्शन ए भी सही होगा, क्या पता आपको चार ऑप्शन, चार जो क्वेश्चन है वो सही निकल जाए, लेकिन ऐसे क्वेश्चन को बिल्कुल भी टच नहीं करना है जो आपको नहीं आता है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखना है क्योंकि नेगेटिव मार्किंग जो है वो बहुत ज़्यादा लो कर देता है आपके मार्क्स को और आप जो है वो एंट्रेंस एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, यही रीज़न है, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान में रखिए और एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए बहुत अच्छे तरीके से आई होप आप तैयारी किए होंगे और चैनल पे भी आपको बहुत अच्छी तरीके से हेल्प मिली होगी। कैसा लगता है हमारा वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आने पे वीडियोज़ को लाइक कीजिए एंड इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। जाते जाते पांडे जी की ओर से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। ईश्वर करे आप सभी का पेपर बहुत अच्छा जाए और आप बहुत अच्छे अंक से, बहुत अच्छे रैंक से अपने एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई करें। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।